ICAR 2024 में एडमिशन लेने से पहले इंडिया के टॉप 15 एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी को जानना आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप इन चीजों को समझ लेते हैं तो बाद में आपको पछताना नहीं पड़ेगा कि मेरे इतने अच्छे मार्क्स थे, मेरे को खराब यूनिवर्सिटी मिल गया। इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखना और इंडिया के टॉप 15 यूनिवर्सिटी जो बीएससी एग्रीकल्चर में एडमिशन के लिए टॉप माने जाते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि हमने यूट्यूब पे हॉर्टिकल्चर के भी टॉप 15 यूनिवर्सिटी, आपके फॉरेस्ट्री के टॉप 15 यूनिवर्सिटी और जितने भी जो ICAR के एलाइड साइंसेज के कोर्स हैं उनके टॉप 15 यूनिवर्सिटी, टॉप 10 यूनिवर्सिटी के वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। इस वीडियो में हम टॉप 15 यूनिवर्सिटियों में एग्रीकल्चर के लिए बच्चों को दिक्कत आ रही कि एक बार हमें टॉप 15 यूनिवर्सिटी के बारे में उनका एक्सपेक्टेड Cut -off, उनका फीस स्ट्रक्चर और हमारा जो मार्क्स आ रहे हैं उनके बेस पे ICAR में क्या रैंक बनेगी, कंप्लीट डिस्कस आज की इस वीडियो में करने वाले हैं। So once again welcome back on your YouTube channel Agri Capital. Channel पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई आपके लिए ये वीडियो जितना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है उतना हमारे लिए आपका एक सब्सक्राइब और एक लाइक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो समझ जाना यार, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए अब सबसे पहले हम बात करते हैं, वो है अपना यूनिवर्सिटी जो हर एक एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जिसको एम्स मानता है, ठीक है, एग्रीकल्चर का, वो है आपका IRA न्यू दिल्ली। मैं एक बता दूं आपको, थोड़ी इंफॉर्मेशन दे दूं कि IRA के 12 प्लस कैंपस इंडिया के अंदर स्टार्ट हो चुके हैं, जितने भी जो रिसर्च सेंटर है। IRA के बारे में मैं एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा, जितने भी जो कैंपस है उनमें सबसे अच्छा कैंपस कौन सा है, सबसे खराब कैंपस कौन सा है, पूरा आपको रैंकिंग बाय समझा दूंगा। तो वो वीडियो भी आपको जल्दी मिल जाएगा। अगर आपको नीड है तो कमेंट में यस जरूर लिखना, ठीक है। चलिए फीस स्ट्रक्चर की बात करूं तो फीस स्ट्रक्चर आप सबको पता है कि IRI का पहले साल का सत्ताईस हजार लगेगा, उसके बाद में सात हजार रुपए आपको हॉस्टल के साथ में भरना पड़ेगा, फूड चार्ज अलग लगेगा, ठीक है। अब एक वीडियो जल्दी आपको मिलेगा कि एक साल में कॉलेज में आपके टोटल कितना खर्चा होगा, फीस वगैरह खाना वगैरह मिला के, वो भी दिला दूं, ठीक है। अब अगर आपका रैंक 100 के समथिंग आ रहा है, 100 के अंडर में आ रहा तो आपको IRI न्यू दिल्ली मिल जाएगा और ये आपके लगभग 550 के समथिंग मार्क्स आएगा। मैं यहाँ पे जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ बता रहा हूँ, आप एससी एसटी में उससे कम करते जाना, ठीक है। अब सीट मैट्रिक्स की मैं बात करूं तो आपको पता है IRI न्यू दिल्ली में 32 सीट है, बाकी जितने भी जो कैंपस हैं उनके अंदर किसी में 20, किसी में 25, किसी में 60, ठीक है। तो वो IRI का जब हम पूरा डिटेल में वीडियो बनाएंगे उसमें चर्चा करेंगे। IRI न्यू दिल्ली सबसे टॉप में माना जाता है। बात करते हैं सेकंड नंबर का यूनिवर्सिटी, मैं आपको ऑफिशियल Cut -off बताऊंगा जो लास्ट ईयर का था, ठीक है, और वो ही आपका इस साल रहेगा। जीबी पंत का जो फीस स्ट्रक्चर है वो बच्चों पचास हजार रुपए आपका पर सेमेस्टर का है। हाँ इतना ज्यादा, हाँ एक चीज ध्यान रखना, पचास हजार रुपए में आपका College fees plus hostel fees plus mess charge, सारा मिला के पचास हजार है। यानी कि जीबी पंत में अगर आप एडमिशन लेते हो तो एक लाख रुपए आपका खर्चा होगा, ठीक है। उसके बाद में इसका कट ऑफ, जिन बच्चों का रैंक 220 के समथिंग लास्ट ईयर में जनरल कैटेगरी में आया था उनको जीबी पंत मिल गया था, ठीक है। अगर आपका रैंक 250 यानी कि आपके मार्क्स 500 प्लस आ रहे हैं तो आप जीबी पंत के लिए अपने आप को सेफ मान सकते हैं। सीट मैट्रिक्स की बात करूं तो लगभग आपके इसके अंदर 40 के समथिंग सीटें हैं। सीटें हर साल थोड़ी बहुत ऊपर नीचे होती रहती है। हालांकि मैंने जो 50 यूनिवर्सिटी का वीडियो बनाया उसमें सबकी सीटें भी मेंशन है, तो यहाँ ज्यादा सीटों के बारे में मैं डिस्कस नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। आप कैंपस का लुक भी देख सकते हैं, कितना मतलब अच्छा कैंपस दिख रहा है। और इसका जो कंप्लीट ओवरव्यू है उस जीबी पंत के स्टूडेंट के द्वारा, वो आप यूट्यूब पे Agri Capital के लाइव में जाके देखोगे तो जीबी पंत का रिव्यू मिल जाएगा, वो भी आपको जरूर देखना है, ठीक है। अब बात करता हूं मैं institute of agricultural sciences BHU Banaras Hindu university, जो आपका उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर में स्थित है। इसका फीस स्ट्रक्चर लगभग आपका पच्चीस से छब्बीस हजार रुपए, पच्चीस से छब्बीस हजार रुपए आपका क्या लगेगा पर सेमेस्टर का लगने वाला है, ठीक है। कट ऑफ की बात करूं तो लास्ट ईयर 200 के समथिंग रैंक पे बच्चों को जनरल कैटेगरी में बीएचयू मिला था और सीट मैट्रिक्स इसकी 34 सीटें हैं, ठीक है। अब बीएचयू में अगर आपका रैंक वही मैंने बताया था 250 के अंडर में आ रहा है तो आपका बीएचयू में लास्ट राउंड तक सिलेक्शन आईसीआर के थ्रू हो जाएगा। अब मार्क्स कितने, वही बता दिया कि जिनके मार्क्स 500 प्लस है, 500 प्लस है तो मिल जाएगा। अब बच्चों को बता दूं इतनी जानकारी के लिए सीयूईटी से बीएचयू आपको लगभग आपके मार्क्स चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी के समथिंग है तो नॉर्मल राउंड में मिल जाएगा, और 450 प्लस आपके मार्क्स आ रहे हैं 450 के समथिंग, तो आप एक बार बीएचयू में एडमिशन के लिए अपने आप को सेफ मान सकते हैं। ओके डन। चलिए अब बात करते हैं पंजाब एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी लुधियाना पंजाब में स्थित है। इसकी जो फीस स्ट्रक्चर के बारे में मैं चर्चा करूं तो इसका जो आपका फीस रहेगा वो रहेगा एक लाख पांच हजार रुपए पर ईयर, ठीक है। ये फीस मैं एक ईयर की बता रहा हूं। उसके बाद में मैं कट ऑफ के बारे में बात करूं तो इसका लगभग कट ऑफ आपका रैंक 500 के अंडर में होगा तो आपको पीएयू मिल जाएगा, क्योंकि फीस ज्यादा है तो बच्चे कम है इसमें भागीदारी लेते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं भाई इसका कट ऑफ कितने मार्क्स तक मिलेगा, तो जिन बच्चों के मार्क्स 460 के समथिंग है या 460 प्लस है वो बच्चे पीएयू में अपने आप को एक बार के लिए सेफ मान सकते हैं। ओके, उसके बाद में चौधरी चरण सिंह हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो हिसार में है, इसकी जो आपकी फीस आ, मतलब फीस स्ट्रक्चर है वो लगभग आपका पच्चीस हजार रुपए पर ईयर लगने वाला है। कट ऑफ की बात करूं तो 480 नहीं बताऊंगा, 490 प्लस, 490 प्लस जिनके भी नंबर आ रहे हैं। सीट मैट्रिक्स की बात करूं तो इसमें लगभग आपकी 25 से 30 सीटों के, 5 सीट इस बार और बढ़ा दिए, 30 सीटों के समथिंग इसमें एडमिशन होगा, ठीक है। इसके आपके 3 सब कैंपस है, जो आपका मेन कैंपस है वो हिसार में है, दूसरा कैंपस आपका कोल में है और तीसरा 5 सीट पे एडमिशन आईसीआर से होगा वो बावल में है, ठीक है। ये आपका हिसार है वो बहुत अच्छा कॉलेज है और हर एक्टिविटी के लिए सबसे टॉप एग्रीकल्चर का यूनिवर्सिटी मैं जिसको मानता हूं वो है चौधरी चरण सिंह, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके फीस स्ट्रक्चर बता दिया, कट ऑफ मैंने बता दिया कि इतना अगर आपका रैंक रैंक बता दूं कि जिन बच्चों का रैंक 300 के अंडर में आ रहा है, थ्री हंड्रेड प्लस नहीं, 300 के अंडर में, 300 से कम जिनका भी रैंक है उनको चौधरी चरण सिंह मिल जाएगा। ओके, अब बात करता हूं हाल ही की आईसीआर रैंकिंग में, एनआईआरएफ रैंकिंग में टॉप यूनिवर्सिटी जो आता है नवसारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, जो नवसारी गुजरात में है। बच्चों इस यूनिवर्सिटी के बारे में मैं क्या बताऊं, आप इस लुक से देख सकते हैं। हाँ भाई हरियाली, ओ वेरी गुड, कितना अच्छा हरियाली है, कितना अच्छा कॉलेज है, ठीक है। हाँ, फीस स्ट्रक्चर की बात करूं तो लास्ट ईयर भी मैं एक जानकारी के लिए आपको बता दूं, नवसारी में लगभग 50 प्लस सीटें हैं, ठीक है, 50 के समथिंग मान के चलो, 50 में से 20 टू 25 स्टूडेंट एग्रीकल्चर में Agri Capital की पेड काउंसलिंग के थे। आप बिलीव नहीं करोगे तो मैं ये चीजें आपको बता भी दूंगा, ठीक है। आ, सीट मैट्रिक्स की बात करूं, मैं बता दिया मैंने आपको। कट ऑफ की बात करूं तो इसका लगभग जिन बच्चों का रैंक जनरल कैटेगरी में 1500 के अंडर, जो बच्चे राजस्थान से बिलोंग करते हैं उनके लिए थोड़ा कट ऑफ ज्यादा जाता है, बाकी लगभग 2000 रैंक तक आपको नवसारी मिल जाएगा। इस बार मान के चलना नवसारी आपको 1200 से तेरह सौ रैंक तक मिलेगा, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। फीस स्ट्रक्चर की मैं बात करूं तो इसका फीस स्ट्रक्चर आपका बाईस हजार रुपए, सॉरी सत्ताईस हजार रुपए आपका पर ईयर लगने वाला है, ठीक है, जिसमें हॉस्टल चार्ज साथ में इंक्लूड रहता है, फूड चार्ज आपका अलग रहता है, ठीक है। मैं बता दूं अगर आपको भी देश के टॉप यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है या फिर अगर आपके मार्क्स कम आ रहे हैं बीएससी एग्रीकल्चर या टॉप कोर्स में एडमिशन लेना है तो आज ही ज्वाइन करें हमारा पेड काउंसलिंग, जिसका चार्ज 499 है। इसमें क्या क्या फायदे मिलने वाले वो भी मैं आपको बता दूं। सीयूईटी के सभी कोर्स की प्रेफरेंस शीट आपको रैंक के अकॉर्डिंग और आपको पूरा चॉइस प्रेफरेंस हमारे द्वारा फिल करके दिया जाएगा। काउंसलिंग से लगाकर कॉलेज में डॉक्यूमेंट सबमिट होने तक संपूर्ण information and offline document verification में आपका फुल सपोर्ट किया जाएगा। आपकी रैंक के अनुसार आपको बेस्ट प्रेफरेंस लिस्ट अवेलेबल होगी। उसके अलावा आपको पूरी चॉइस प्रेफरेंस भी हम खुद फिल करके देते हैं। एकमात्र ऐसा पेड काउंसलिंग आपको मिलेगा जिसमें आपकी पूरी काउंसलिंग की प्रक्रिया हमारे द्वारा करके दी जाती है। हम स्टूडेंट को लिस्ट के साथ साथ में पूरा काउंसलिंग का प्रक्रिया भी कंप्लीट करके देते हैं। काफी बच्चे ऐसे होते हैं कि हम सर खुद काउंसलिंग कर लेते हैं तो उनका वापस प्रेफरेंस सीट भी चेक किया जाता है। लास्ट राउंड तक जब बच्चे का फाइनल एडमिशन नहीं होता है तब तक हम बच्चे से हमेशा बात करते रहते हैं। कोई भी डाउट, कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उनको पर्सनल चैट और आप मैसेज पे भी, पर्सनल चैट पे, आप कॉल पे भी अपनी मतलब सॉल्यूशन ले सकते हैं। गूगल मीटिंग आपको रखी जाती है जिसमें एग्रीकल्चर के करियर से रिलेटेड, एग्रीकल्चर कॉलेज से रिलेटेड हर इंक्वायरी जो भी आपकी होती है उनका सॉल्यूशन दिया जाता है। कंप्लीट स्टडी मटेरियल भी आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। इतनी चीजें अगर आपको मिल रही है तो आपके लिए चार सौ निन्यानवे रुपए कोई बड़ी बात नहीं है, आप ऐसे ही खर्च कर दो, देते हो। एक अच्छे मेंटोरशिप के लिए और एक अच्छे गाइडेंस के लिए आप हमारे साथ में जुड़ सकते हैं, जिसके लिए है helpline number nine two one four zero zero five eight nine five, six three six seven three four eight six seven five.
पर मैसेज करके आप अपनी क्वेरीज को या फिर अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप मैसेज करके पूरी प्रोसेस को जान सकते हैं। अगला कॉलेज बात करता हूं आनंद एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी आनंद गुजरात में। इसका जो फीस स्ट्रक्चर है वो बता दूं, लगभग आपका तेईस हजार के समथिंग इसका फीस है। कट ऑफ इसका रैंक अगर आपका हजार के समथिंग रैंक आ रहा है, यानी कि 440 के समथिंग या 430, 430 से 440 तक आपके नंबर आ रहे हैं, तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं, ठीक है। बहुत अच्छा कॉलेज है। बात करता हूं तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कोयम्बटूर में। सीटें पहले तो बता देता हूं 181 सीट है, बहुत ज्यादा सीट है। कैंपस आपके लगभग 6 से 7 इसके सब कैंपस है, उनकी वजह से जो बच्चे नॉर्थ के होते हैं उनके लिए कट ऑफ बढ़ जाता है। और लगभग लास्ट ईयर 3500 से पैंतालीस सौ रैंक तक भी टीएनयू मिला है, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। लेकिन इसमें एबीसी ग्रुप के बच्चे एलिजिबल नहीं है और एक ये नया फंडा आ गया, तो ये सारी रूल्स एंड रेगुलेशन अलग अलग कॉलेजों के आपको पता होना चाहिए। कट ऑफ के बारे में बता दूं, तमिलनाडु का कट ऑफ मैंने बता दिया। अगर आपके नंबर three hundred eighty plus three hundred eighty plus आ रहे हैं तो आप तमिलनाडु में नॉर्थ के स्टूडेंट तो सेफ मान सकते हैं। अगर आपके नंबर 440 के समथिंग आ रहे हैं, आप साउथ के स्टूडेंट हैं, तो तमिलनाडु के लिए अपने आप को सेफ मान सकते हैं। फीस स्ट्रक्चर की बात करूं तो तमिलनाडु का लगभग साठ हजार रुपए पर ईयरली फीस लगेगा। बात करता हूं US Bangalore university of agricultural sciences जो आपका बेंगलुरु में स्थित है, इसका फीस स्ट्रक्चर है वो लगभग 72,000 पर ईयर लगने वाला है। इसकी कट ऑफ की बात करूं तो लगभग आपको 2500 रैंक तक यूएस बेंगलोर मिला है, ठीक है। 1800 से 2500 रैंक तक तो श्योरली मिलता ही है। सीटें लगभग आपकी 70 के समथिंग है, तीन आपके लगभग इसके सब कैंपस है, ठीक है। ये चीजें आपको Agri Capital ही प्रोवाइड करवाएगा, एकदम ऑथेंटिक चीजें और कहीं पे भी मिलने वाली नहीं है। रानी लक्ष्मीबाई झांसी, ठीक है, ये यूनिवर्सिटी बहुत अच्छा है। नॉर्थ के बच्चों जो राजस्थान के यूपी के होते हैं उनके लिए कट ऑफ भी ज्यादा जाता है, 1500 के समथिंग, यानी कि आपके 420 के समथिंग मार्क्स हैं तो आपको रानी लक्ष्मीबाई मिल जाएगा, ठीक है, एग्रीकल्चर में। और इसके जो आपका बता दूं मैं फीस स्ट्रक्चर, तो लगभग छब्बीस हजार रुपए आपका पर ईयर फीस लगने वाला है। पहले आपकी सीटें 66 थी, लास्ट ईयर बढ़ा के 70, एक 71 कर दी थी और इस बार आपकी इसकी सीटें हैं वो 100 है, ठीक है। 100 सीटों पे एडमिशन होगा तो सर थोड़ा कट ऑफ में फर्क पड़ेगा, बिल्कुल। इसका अगर आपका रैंक 2000 के अंडर में है, ठीक है, और आपका नंबर 400 के समथिंग आ रहा है तो आपको बीएससी एग्रीकल्चर मिल जाएगा। बात करते हैं अगला आपका आचार्य एनजी रंगा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो आपका गुंटूर में है, ठीक है, गुंटूर आंध्र प्रदेश में। इसका लगभग फीस है वो आपका चालीस हजार के समथिंग लगेगा। इसका जो आपका कट ऑफ रहता है लगभग तीन हजार रैंक तक लास्ट ईयर भी बच्चों को मिला था, उससे पहले लगभग पैंतीस सौ रैंक तक भी मिलता है। इसका रैंकिंग आईसीआर में अच्छा है, लेकिन नॉर्थ के बच्चों के लिए थोड़ी दिक्कत होती है, तो अपने सोच समझ के यहाँ पे एडमिशन लेना। ओके, अब मैं बात करता हूँ असम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जोरहाट असम के बारे में। बहुत अच्छा यूनिवर्सिटी है, जाओ कोई दिक्कत नहीं, इसमें यूनिवर्सिटी है यार, और बाकी पढ़ाई के मामले में भी अच्छा है, बाकी अदर एक्टिविटीज में भी अच्छा है। लगभग आपके तीन सौ 60 प्लस नंबर आ रहे हैं, आपका रैंक 3000 तक बन रहा है, तो आपको असम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी मिल जाएगा। फीस लगभग आपका 30 से पैंतीस हजार रुपए इसका पर ईयर लगने वाला है। ओके, अब हम बात करते हैं Maharana Pratap university and agricultural technology जो राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित है। इसकी बात करूं मैं फीस स्ट्रक्चर की तो पचास हजार रुपए आपका पर ईयर इसका फीस स्ट्रक्चर है। कट ऑफ की बात करूं तो राजस्थान के बच्चों के लिए लगभग 1200 से 1500 रैंक तक मिलता है। बाकी अदर स्टेट के बच्चों को ये कॉलेज आपको लगभग 2500 रैंक तक भी अलॉट हो जाता है। इसके अंदर आपका भीलवाड़ा और RC Rajasthan college of agriculture Udaipur दो कॉलेज है, ठीक है। बहुत अच्छा कॉलेज है, आप एडमिशन लो, एंजॉय करो। और ICAR की रैंकिंग में हाल ही में इसका चौदहवां रैंक चल रहा है। मैं बात करता हूं अगला यूनिवर्सिटी जो आता है आपका जूनागढ़ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जूनागढ़ में, जो रिसेंटली ICAR रैंकिंग में बहुत ज्यादा ऊपर आ चुका है। उसमें आपका फीस स्ट्रक्चर की बात करूं तो आपका फीस बाईस हजार रुपए पर ईयर लगने वाला है। इसका कट ऑफ लगभग 2500 के समथिंग आपको रैंक है तो मिल जाएगा। लास्ट ईयर 2700 रैंक तक जूनागढ़ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हमने दिलाया स्टूडेंट को, ठीक है। सीट मैट्रिक्स इसका अंडर 50 में सीटें हैं। यूएस धारवाड़ की बात करूं तो ये भी एक साउथ का बहुत अच्छा यूनिवर्सिटी है। साउथ के बच्चों के लिए सीधी बात है, जो साउथ में होगा उनका कट ऑफ ज्यादा जाएगा, नॉर्थ के बच्चों के लिए नॉर्थ की यूनिवर्सिटी का कट ऑफ ज्यादा जाएगा, ठीक है। बात करूं इसके कट ऑफ के बारे में तो साउथ के बच्चों के लिए यहाँ का कट ऑफ लगभग जाता है आपका तेरह सौ से पंद्रह सौ के रैंक तक, ठीक है। ज्यादा मानो तो आप हार्डली दो हजार मान सकते हैं, ठीक है। लेकिन नॉर्थ के बच्चों को ये तीन तीन हजार पे भी मिल जाता है। फीस की बात करूं तो लगभग इसका फीस पिछहत्तर हजार रुपए पर ईयरली आपका लगने वाला है। बहुत अच्छा यूनिवर्सिटी। बाकी कोई दिक्कत, कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी क्वेरी है तो आप ये जो नीचे हेल्पलाइन नंबर दे रखे हैं इस पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी आपको पेड काउंसलिंग की जरूरत है तो भी ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जितने भी वीडियो के लिंक दे रखे हैं वो वीडियो भी जाके जरूर देखना। और अगले किस वीडियो की जरूरत है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। मिलता हूं जल्दी एक नए वीडियो नए अपडेट के साथ में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, देखते रहे Agri Capital का YouTube channel. Thank you, thank you very much.